अखंड मंडला कारं व्याप्तं एन चराचरं तत्पदं दर्शितं एन तस्मै श्री गुरवे नमाहा निष्काम भावनया कार्यम करनियम प्रया क्रियमानेही उदार कर्म भिही नूनम् त्वम् स्वमेव उपकुर्वन्नसी निष्काम भावनया कार्य करनेन चित्त शुद्धिही भवति चित्त शुद्या भगवत प्रीतिहि भवति भगवत प्रीत्या भगवत साक्षातकारह भवति वस्तुतह मनुष्यह जगते उपकारं कर्तुम नशक्नोति केवलं देवह उपकारं कर्तुम शक्नोति यह चंद्रसूर्यो श्रिष्टवान अस्ति, यह माता पित्रोहो आंतर्ये प्रीतिम स्थापितवान अस्ति, यह महापुरुशेशु दयाम वर्धितवान अस्ति, यह साधु भक्तानाम हृदये भक्त्याह उदयं कृतवान अस्ति, सहा देवह तत्कार्यं करोति, यह कामनाशुन्यह सन् कार्यं करोति, तेन स्वस्मय एव श्रेयह आनीयते, तव हृदये स्वर्णगनम अस्ति, किन्टु तत अस्ती इती ट्वया नज्ञातमस्ति, तस्य उपरी किन्चित मृदह आवरणमस्ति, येतत रहस्यम त्वं जाना सिचेत, तव येतानी कार्यानी सरुवानी न्यूनानी भवन्ति, स्नुषा स्वशिशोह जनन समनंतरं, शिशोह योगक्षेमे एव निरता भवति, तदा श्वश्रूहुत् तया एकम कार्यम अपिन कार्यति, अग्रे गच्छ, अग्रे गच्छ, कदाचित कष्चन कास्थ चेत्ता कास्थ मानेतुम् वनम् गतवान, तत्र कष्चन ब्रम्हचारी तम् अग्रे गच्छ इति उक्तवान, सह अग्रे गत्वाद्रिष्टवान, तत्र चंदन वनमासीत, कथिपय दिनाना मनंतरं, ब्रम्हचारी माम् अग्रे गच्छ इत्तुम् उक्तवान, इति तस्मिन् आलोचना आगता, अतह, ततह अग्रे गत्वाद्रिष्टवान, तत्र रजतखनिही आसीत, इतोपी कथिपय दिनाना मनंतरं, इतोपी अग्रे गत्वाद्रिष्टवान, तत्र सुवर्ण खनिही आसीत, ततह अग्रे गत्वान, तत्र मानिक्य खनिही आसीत, इतोपि अग्रे गतवान तत्र वज्रखनिही आसीत एताह सर्वाह खनीही लब्ध्वा सह महान ऐश्वर्यवान अभवत